Hello friends, welcome back to SSC smart classes. बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका SSC smart classes में। तो इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि हर्षवर्धन के बाद, ठीक है, किस तरह से ये अलग अलग जो राज्य हैं वो उदय हुए, पाल वंश हुए। पाल वंश के बाद आपका उदय हुआ गुर्जर प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश। राष्ट्रकूटों के बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी थी, पाल वंश के बारे में भी आपको बता दिया था। अब थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं कि इसका जो राइज़ है वो पाल वंश का कैसे हुआ था। बहुत ही अच्छे हैंड रिटन नोट्स हैं, आ, बस कंप्लीट ही होने वाले हैं और ये ancient history भी आपकी आज कंप्लीट हो जाएगी। पाल वंश बिहार व बंगाल के क्षेत्र में जो था, इन्होंने लगभग शासन किया था। वहाँ पर ये काफ़ी शक्तिशाली थे, लेकिन समय समय पर ये उत्तर भारत जो क्षेत्र है, उत्तर भारत है, गंगा यमुना या दोआब वाला जो क्षेत्र है, उसकी तरफ भी इन्होंने अपनी शक्ति का जो है वो विस्तार किया था। अब ये जो बंगाल का एरिया है, ठीक है, वह उस टाइम पे जो शक्तिशाली गुप्त वंशी शासक के समय गुप्तों के अधिकार में था, ठीक है। जब आगे चल के आपको पता है कि पोस्ट गुप्ता पीरियड चला, गुप्तों का जब पतन हो चुका था, तब बंगाल के क्षेत्र में गौड़ शासक शशांक का अधिकार हो जाता है। ये शशांक जो है वो हर्षवर्धन के काल का समकालीन है, उसी के काल का है। तो शशांक ने ये जो बोधि वृक्ष है जिसके अंडर बैठ करके महात्मा गौतम बुद्ध को एनलाइटनमेंट मिली थी, ठीक है, वास्तविक ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो उस वृक्ष को इन्होंने कटवाया भी था, इसलिए ये फेमस है इतिहास में। और 630 एडी में शशांक की मृत्यु हो जाती है। तो उसके बाद, उसके पश्चात कामरूप के राजा, ठीक है, ये असम क्षेत्र के अंतर्गत आता था, वह हर्षवर्धन, ये दोनों बंगाल के क्षेत्र पे अपना अधिकार कर लेते हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, ठीक है, इनके जाने के बाद, ठीक है, हर्षवर्धन और ये जब दोनों एक्सपायर हो जाते हैं तो बंगाल में क्या हो जाती है, अराजकता घोषित हो जाती है। कोई भी शक्तिशाली राजा जो है वो नहीं बचता, सभी छोटे-छोटे शक्तिशाली लोग अपने से कमज़ोर लोगों को परेशान करते हैं। इसलिए 750 एडी के पास बंगाल के जो प्रमुख व्यक्ति हैं वही मिलकर के एक सैनिक जिसका नाम है गोपाल। अब गोपाल जो है वो एक सैनिक है और काफ़ी शक्तिशाली था, इसलिए तो लोगों ने मिलकर के इसको चुना है, ठीक है। तो उस जिसका नाम गोपाल है उसको बंगाल के राजा वो बना देते हैं, ठीक है। इन्होंने किसी ताकत से यह पद जो है वो नहीं जीता, मतलब इस जो डायनेस्टी की जो शुरुआत है पाल गोपाल को, गोपाल की मानी जाती है, पाल वंश की डायनेस्टी की जो शुरुआत है। लेकिन इन्होंने ऐसा कुछ काम नहीं किया था कि इसने प्रीवियस डायनेस्टी के किसी राजा का कत्ल करके, ठीक है, फिर इस डायनेस्टी की शुरुआत की की हो, ऐसा नहीं था। इस ये जो बने थे, ठीक है, इस वंश के जो संस्थापक बने थे, राजा बने थे, तो वो जनता के द्वारा बने थे, जनता ने मिलकर इनको बनाया था। आ, और देखिए इस वंश का जो आखिरी शासक है वो मदन पाल है। ये सभी क्या कर रहे थे, ये सभी जो है वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और ये बौद्ध धर्म के संरक्षण भी थे, क्योंकि इनके टाइम पे बौद्ध धर्म का जो डिक्लाइन है वो आ, हो रहा था।
ज़्यादातर लोग जो थे वो जैनी थे और शैव धर्म को अपना रहे थे इस टाइम पे। तो ये खुद इन्होंने बौद्ध धर्म एडोप्ट किया, उसका प्रसार प्रचार किया। विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो एक खुद बौद्ध धर्म विहार था, ठीक है, उसका विकास किया और उसका संरक्षण भी इन्हीं के द्वारा किया गया। बाकी मैं पाल के बारे में आपको बता चुका हूँ। उसके बाद देखिए गुर्जर प्रतिहार वंश की कुछ स्टार्टिंग में आपको बता देता हूँ और जो ट्री पैट्रिएट संघर्ष हुआ था उसके बारे में। ट्री पैट्रिएट संघर्ष मैं ऑलरेडी आपको कितनी बार बता चुका हूँ, ठीक है, कि जो एक कन्नौज जो काफ़ी एक वेल प्रोस्पेरस वाणिज्यिक और एक राजनीतिक केंद्र था, उस पर शासन करने के लिए, उस पर अधिकार जमाने के लिए जो तीन अलग अलग जगह से जो मेन वंश निकल के आए थे, पाल वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश और इधर दक्षिण में भी उन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया कन्नौज पर आ, वो करने के लिए, अपना आधिपत्य दिखाने के लिए। तो इनमें आपस में कंटिन्यू एक लंबे टाइम टाइम तक जो है वो आपस में संघर्ष रहता है। आ, ऐसा नहीं है कि इन्हीं के बीच में, इनके जो मेन शासक थे उन्हीं के बीच में संघर्ष रहता, नहीं, इनकी आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं, वंशज हैं, वो भी आपस में बैटल इनके जो है वो संघर्ष आपस में करते रहते हैं इसको कन्नौज को हासिल करने के लिए। तो राजपूतों की एक बार उत्पत्ति देख लेते हैं। जिस तरह से मैंने पालों के बारे में बताया, इस तरह से राजपूतों की भी देख लेते हैं। एक चंद्रबदराई जो कि पृथ्वीराज रासो जिसने लिखी है, तो उसमें क्या है, ग्रंथ लिखा पृथ्वीराज रासो, उसमें लिखा हुआ है कि अरावली पर्वत श्रृंखला के आबू पर्वत में किसी समय एक महर्षि वशिष्ठ थे, वो यज्ञ करवा रहे थे, ठीक है। तो यज्ञ में वो सामग्रियाँ वगैरह सब डाल रहे थे, तो वहाँ पे क्या होते थे, वन में उस टाइम पे राक्षस वगैरह भी घूमते रहते थे, तो वो काफ़ी परेशान करते थे इसको वशिष्ठ को। जब अग्निकुंड में वो सामग्रियाँ डालते थे, मंत्र डालते थे, ठीक है, उच्चारण करते थे, तब ये क्या करते थे, उसमें मांस हड्डी डाल करके उसको खंडित कर देते थे, अपवित्र कर देते थे। तब महर्षि वशिष्ठ को गुस्सा आ जाता है, तो उनको, ठीक है, उनसे बदला लेने के लिए तो वो क्या करते हैं, अग्निकुंड में मंत्रों के द्वारा चार महावीर योद्धाओं को उत्पन्न करते हैं। उन्हीं में से एक जो थे वो गुर्जर प्रतिहार थे, फिर दूसरे चालुक्य चाहवान जिसको चौहान भी बोलते हैं, और परमार। तो ये सभी जो थे, इसमें गुर्जर प्रतिहार भी काफ़ी जो थे वो सर्वाधिक शक्तिशाली थे। आगे चल के इनकी कई जातियाँ बनी, उनमें से एक थी आपकी राजपूत। गुर्जर को गुजरात में इन्होंने ज़्यादा शासन किया, तो ये गुर्जर शासकों के वंशज जो हैं वो तभी ये गुर्जर शासकों के वंशज हैं, ठीक है। और प्रतिहार जो है ना, इसलिए गुर्जर इनके आगे लगता है क्योंकि ये गुर्जर शासकों के वंशज हैं और गुजरात में इन्होंने शासन जो है वो किया था। गुर्जर प्रतिहार वंश के शासकों ने अपने एक अभिलेख में, ठीक है, स्वयं इन्होंने अपना एक अभिलेख लिखा है, उसमें रामायण में जो लक्ष्मण है उसके वंशज जो है वो बताया था। और लक्ष्मण आपको पता है एक तरीके से संरक्षण का काम करते हैं श्री राम जी के, अपने भाई जी के।
भाई जी का वो संरक्षण करते हैं, तो उसके राज्य में भी आगे इनकी जो वंशज हैं वो इसका एक तरीके से संरक्षण ही करेंगे। तो प्रतिहार का मतलब ही होता है द्वारपाल संरक्षण। ये एक्चुअल में भारत के द्वारपाल भी थे, क्योंकि उस टाइम पे क्या हो रहा था, अरबी जो लोग थे वो अटैक कर रहे थे और ये आगे जो अरबी थे ये बेसिकली अरब से आकर के आगे सिंध की तरफ बढ़े थे, लेकिन सिंध से आगे जा ही नहीं पा रहे थे। क्यों नहीं जा पा रहे थे? क्योंकि वहाँ पर ये प्रतिहार वंश के शासक जो है तो वहाँ पे रहते थे और उन्होंने इनको आगे बढ़ने ही नहीं दिया, ठीक है। तो अंत में जो गुर्जर प्रतिहार के जो कमज़ोर वंशज हैं उनका प्रति ये पतन हो जाता है, ठीक है, क्योंकि अरबी का जो आक्रामक है वो ये सह नहीं पाते और इनके जो अंतिम शासक हैं वो यशपाल थे, ठीक है। इसका जो प्रथम शासक है वो हरिश्चंद्र है, ठीक है। थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर दूं आपको। हरिश्चंद्र जो था इसका प्रथम संस्थापक माना जाता है। उसके बाद आता है आपका नागभट्ट प्रथम, 730 से, ठीक है, आगे 56 तक जो आगे नागभट्ट प्रथम है। ये उज्जैन वाली जो इनकी शाखा है ना, क्योंकि ये अलग-अलग शाखाओं पर फैले होते, तो उज्जैन वाली शाखा का जो मुख्य जो संस्थापक माना जाता है वो नागभट्ट प्रथम को माना जाता है। देखिए तीन इसमें बातें आती हैं। एक तो प्रथम शासक जो बिल्कुल पूछेगा कि इसका जो प्रथम संस्थापक है वो हरिश्चंद्र ही हुआ, लेकिन मेन जो वास्तविक गुर्जर प्रतिहार का है ना वो ये भी नहीं है, वो उसके बाद आ, कौन है, उसके बाद आगे आता है वत्सराज, ठीक है। वो उसके बारे में मैं बताऊँ, मैं आपको बताऊंगा। वो मेन जो है वो इसका वास्तविक शासक है, क्योंकि आगे वही जो है वो उस वंश को बढ़ाता है, उस वंश के लिए कार्य करता है, ठीक है। मेन ये, लेकिन ये उज्जैन का जो है मेन वास्तविक संस्थापक वो नागभट्ट प्रथम है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया नागभट्ट प्रथम हो गया उज्जैन की वास्तविक जो संस्थापक थे। इनके भतीजे थे नागभट्ट प्रथम के कुकुक व देवराज। देवराज के जो पुत्र थे वत्सराज, जिनका जो टाइम पीरियड है वो 783 से 95 ईस्वी तक चला। ये गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक जो था वो संस्थापक था और इनके जो अंतिम शासक थे वो यशपाल थे। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखिए फिर गुर्जर प्रतिहार वंश, नागभट्ट प्रथम जो था वो गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक था, लेकिन उज्जैन वाली शाखा का वंशज था। इसका जो प्रथम वंशज था वो हम हरिश्चंद्र को ही मानते हैं, ठीक है। और ये उज्जैन वाली का था और वास्तविक जो था वो वत्सराज था। प्रतिहार मंदौर के मूल निवासी थे। प्रतिहारों को ही गुर्जर प्रतिहार जो है वो कहा जाता था। नागभट्ट प्रथम ने अरब अरब आक्रमणकारियों को पश्चिम भारत में अपना प्रभाव जमाने से रोका, ठीक है। ये आगे सिंध की तरफ बढ़ ही नहीं रहे थे। नागभट्ट प्रथम के बाद जो शासक थे कुकुक और देवराज, ये इसके भतीजे थे, ये काफ़ी कमज़ोर शासक सिद्ध हुए। उसके बाद देवराज का ही पुत्र था वत्सराज, ठीक है, वो उसको वास्तविक संस्थापक जो है वो माना जाता है। गुर्जर प्रतिहार वंश के प्रमुख शासक थे वत्सराज, नागभट द्वितीय, महेंद्रपाल, महिपाल, राज्यपाल आदि। मिहिर भोज इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। 836 से 889 एडी तक इसका जो टाइम पीरियड है वो चला था। मिहिर भोज की राजधानी थी, क्या थी मिहिर भोज की राजधानी? कन्नौज थी, ठीक है। तो बेसिकली मेन जो था वो कन्नौज पर ही इनका ट्री पैट्रियट जो स्ट्रगल है वो चलता रहा। मिहिर भोज विष्णु भक्त था, ये इंपॉर्टेंट है। देवराज का उत्तराधिकारी उसका पुत्र वत्सराज सेवन सेवन एटी एडी में शासक बना, जो कि वास्तविक जो था इस गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक जिसको माना जाता है, ठीक है, क्योंकि आगे इन्होंने ही इनके शक्तिशाली वंशजों ने और इन्होंने ही आगे इस प्रतिहार वंश की डायनेस्टी पर लंबे समय तक राज किया, वह अलग-अलग साम्राज्य जीते, शक्तिशाली शासक जो है वो सिद्ध हुआ। आगे देखिए, वत्सराज का उत्तराधिकारी उसका पुत्र नागभट द्वितीय बना। एक नागभट प्रथम था, ठीक है, जिसके दो भतीजे थे कुकुक और देवराज। देवराज का ही पुत्र था आगे वत्सराज। तो वत्सराज का आगे एक उत्तराधिकारी उसका पुत्र नागभट द्वितीय बना। इसका जो टाइम पीरियड था वो 795 से 833 तक रहा। मतलब जब अरबी, अरबियों का आपको पता है ना अटैक कब से होने लगा था, जब ये महमूद गजनवी जिसने सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया, तो तब ये एक हज़ार एडी के आसपास जो थे अरबी आने शुरू हो गए थे। तब लास्ट में जो इनके अंतिम शासक थे वो काफ़ी इन अरबियों के अटैक को सह नहीं पाए थे। तब इस जो वंश का पतन है वो होना शुरू हो गया था और भारत में अरबी अटैक होने शुरू हो गए थे। और उसके बाद जो थे फिर किस तरह से मुग़ल डायनेस्टी की, सॉरी दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है उसके बारे में हम आगे फिर मीडिया मिडीवियल हिस्ट्री में आगे पढ़ेंगे। इसे राष्ट्रकूट वंश गोविंद तृतीय ने पराजित किया था। तो जैसा कि आपको पता है कि ये सारे आपस में समकालीन चल रहे थे इनके वंशज, तो उस टाइम पे राष्ट्रकूट शासक भी था, तो उसके एक शासक था गोविंद तृतीय, उन्होंने इसको पराजित किया था क्योंकि इनमें आपस में संघर्ष चल रहा था। कन्नौज के लिए तो ऑलरेडी बैटल चल ही रही थी। यशपाल वन ज़ीरो थ्री सिक्स, ठीक है, ईस्वी में गुर्जर प्रतिहार वंश का अंतिम शासक था और प्रसिद्ध विद्वान जो थे वो राजशेखर इस वंश के प्रतापी शासक महेंद्रपाल के दरबार में रहते थे, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो प्रसिद्ध विद्वान है राजशेखर वो इस वंश के प्रतापी शासक महेंद्रपाल के दरबार में रहते थे। जो विद्वान थे वो भी काफ़ी पूछ लिए जाते हैं या उस टाइम के दरबार के कवि पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए गुर्जर प्रतिहार वंश के शासकों ने लगभग 300 वर्षों तक अरब आक्रमणकारियों को रोके रखा था, लेकिन उसके बाद वीक आगे इनके राजा आए तो वो अरबियों का आक्रमण सह नहीं पाए। आगे देखिए पृथ्वीराज चौहान, चौहान वंश के संस्थापक वसुदेव को माना जाता है।
पृथ्वीराज थर्ड है ये, ठीक है। चौहान वंश के संस्थापक वसुदेव को आ, माना जाता है। तो ये पृथ्वीराज थर्ड है। पृथ्वीराज थर्ड के बारे में पढ़ेंगे। ये अजमेर और दिल्ली पर राज्य करते थे। आ, इनका जो जन्म है वो अजमेर राज्य के राजा सोमेश सोमेश्वर के यहाँ हुआ था। माता का नाम कपूर देवी था। और पृथ्वीराज की जो थी वो तेरह रानियाँ थी, उनमें से एक जो सबसे प्रसिद्ध है वो संयोगिता है। ये कौन है? ये कन्नौज के राजा जयचंद की पुत्री है। जयचंद व पृथ्वीराज दोनों में आपस में क्या था? द्वेष व विरोध था। जयचंद ने एक स्वयंवर रखा था, वह पृथ्वीराज चौहान को उसमें आमंत्रित नहीं किया था और जब पृथ्वीराज चौहान को ये बात पता चली तो वह इसको भगा ले गए थे। उसके बाद तीन बैटल यहाँ पे इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है, थ्री बैटल्स। सबसे पहली बैटल है तराइन का प्रथम युद्ध, बैटल ऑफ तराइन, ठीक है। वन वन नाइन वन में मोहम्मद गोरी व दिल्ली अजमेर राज्य के शासक पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ। इसमें गोरी की बुरी तरह से हार हुई थी क्योंकि इसके बाद अरबी लोग आ गए थे। तो ये इनकी जो उत्पत्ति थी मैं बताऊंगा आपको, आ, ये जो गोरी वगैरह हैं किस तरह से आए थे, ठीक है। ये भारत में जो गोरी है ना, ये तो बेसिकली पहले तो आया था आ, भारत में लूटने के मकसद से, ठीक है। भारत में भाई लूटपाट करके सोना वगैरह जितना भी है भारत को, इसको पता चला होगा कि सोने की चिड़िया कहला रहा है और काफ़ी यहाँ पे सोना है, तो ये लूटने की दृष्टि से आया था। कहीं जैसे गजनवी ने कितने सारे मंदिरों पर अटैक किया था, गुजरात का सोमनाथ मंदिर तोड़ा और इतना सोना वो भर के ले गया था, ठीक है। तो उसके बाद फिर गोरी का मन बदल गया और उसने भारत पर जो है वो साम्राज्य स्थापित करना, दिल्ली सल्तनत बेसिकली उसको जो है वो हड़पने की कोशिश की, साम्राज्य स्थापित करने की उसकी मनोदशा हो गई उसके बाद। तो इस युद्ध में गोरी की जो है वो बुरी हार हुई थी। उसके बाद देखिए फिर सेकंड बैटल ऑफ तराइन, ठीक है। इसमें क्या हुआ, ये गोरी पूरी तरह से तैयार होके आया, ठीक है, युद्ध में लड़ने के लिए। किससे? पृथ्वीराज से। तो पृथ्वीराज को इसने बुरी तरह से पराजित किया और पृथ्वीराज की मृत्यु इसमें हो गई। और पृथ्वीराज रासो किसने लिखी है? चंद्र बदराई ने लिखी है। ये राजकवि थे पृथ्वीराज के। मोहम्मद गोरी में एक और शक्तिशाली राजपूत शासक जयचंद को वन वन नाइन फोर, ये वन वन नाइन फोर है, one one nine four A D के चंदावर के युद्ध में पराजित किया, ठीक है। और इसकी जो डेथ हुई थी मोहम्मद गोरी की 1206 एडी में हुई थी। और मोहम्मद गोरी का ही एक गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, जिस जिसने इसकी युद्ध में रक्षा भी की थी। तो बस यही है इसके बारे में, इसमें कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट था नहीं, जितनी जितनी इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको बता दी इसमें, ठीक है।
तो I hope ये आज जो था ancient history आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है इलेवन लेक्चर्स में। अगर ये वीडियो आपको सच में अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को प्लीज़ सपोर्ट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसकी पीडीएफ जैसे ही कंप्लीट हुई अप्रैल तक हो जाएगी तो ये डिस्क्रिप्शन में आप लिंक चेक कर सकते हो। जब भी आ, ये लिंक मैं एक्टिवेट कर दूंगा सारी वीडियोस के नीचे। और मेन बात ये है इसमें आपको जितने हैंड नोट्स मिलेंगे, मतलब अगर आप वीडियो को नहीं देखना चाहते, स्किप करना चाहते हैं तो सिर्फ ये पीडीएफ पढ़ लो भाई। इस पीडीएफ में सारी स्टोरी की तरह आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। हिस्ट्री मात्र आपकी अगर पाँच से छः दिन भी आपने लगातार ये सारी चीज़ें पढ़ ली तो आपकी हिस्ट्री बहुत अच्छी हो जाएगी। यकीन माने जितने आपके STATE LEVEL के एग्ज़ाम हैं या फिर आपके ssc के एग्ज़ाम हैं, इससे बाहर तो कोई क्वेश्चन हिस्ट्री का नहीं आने वाला। इतनी ज़्यादा अच्छी तरह से मैं ये एक्सप्लेन कर चुका हूँ स्टोरी वाइज। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।